मुझे पॉप्पू जाद आपको जेल कर दिया गया है वो पुर्व सांसर पुर्व गिलाय के रश्चिक है और उन पर बहुत सारे मामले पहले से लंबिक थे उनको इस बिकट परिस्टी में जब वो हमारे नौन में ताजी परताप हो ही जी के घर पर गए कि उन्होंने ये गलत किया अपने सिजा करके उनको कौनून के तहत जाकर करके कुछ सारे एंबुलेंश कुछ जनता के प्रतिशुधा के लिए मौंग रखना चाहिए लेकिन उन्हें डियरेक्ट जाने से लेकिन दूसरी तरफ कितनों भी वो गलती नहीं किये थे कि उनको इस तरह से जेल में तेना चाहिए कुछी वो जनता की सेवा के लिए ही मौंग रखे तो उनको उनसे गल्टी रहे और यह 32 साल पुराना केस में बेल कुट्टी में अगर दिया जाया वो पदाधिकारी जी दोसी है वो थानों जी दोसी है जिन्हों ने इसके पुराने बेल को रखा जमादर किसको पहले ही एर मैं भी केस के मुदाले रहा चुका हूं अगर मेरे ओपर वायरेंट है तो आप बेल कराएंगे अध्मा हम बेल नहीं कराते तो आप हमुरा उसी में एरेस्टिंग कीजिए चलते फिर्टे मेरेस्ट कर लीजिए बहुत इसमें ना है कानून की यहां मैं दोस्त देता हूं कि एक प्रचिक्ष करने वाले नेता थे वो जनता के प्रक्राइब सारी भाव रखते हैं जनता की शेवा में लगे रहते हैं अगर उनका वैरेंट आ गया था दोसी है कहनुन से भाग तो नहीं रहा था उनको आप पहले कहता है कि पकूजी आपने पेपर में देते हैं कमापर यह वाइरेंट है आप सिलेंडर हो जाईए है सुचनों मिलना चाहिए पुलिस के तरफ से अगर उन्हों नहीं नहीं दिया और जिस मोके का फैदा जिस पदादिकारियां उन्हें जिस विक्ति ने उठाया है यह अकिनर माना जाएगा राजनिती से प्रेयरित हो करके उन्हों हम ने गल्टी किया कि उन्हों का सहा नेकर के अम्बुलेंस को फरवाना चाहिए एक सोचने की जबता की घरी में एक सोचने की विसे था हम मोने यह तो राजी प्रता और और जी का भी संवहन करता हूं लेकिन प्विक्तिव प्पुजी को भी चाहिए हमारे मॉनने प्पु लोगों ने यहां अपनी जान में चावर करके प्रैवेट गारी सु पेसेंट को पसाना शुरू किया उनके यहां सरकार का एम्बूलेंस रखा हुआता है एक बहुत निंदनिये भी से हैं जिसको हमें कभी नहीं कहूंगा कि अच्छा हूँ जो अच्छा है मैं अच्छा कहू दीट में च्छा झालन करते हैं सकत्मान कि बिमार चल रहा है। ज्यादा बिमार geeन초 कनौन के दाईरे में जो चले महारने नियाले का जो निर्देश होगा उनको प्वाद्दिक भी महांं पोगा सा दारा क्यों अब हमें यही दिए मामलां ना सरकार आधाना को यह संमान करूंगा कि मेरी पीसे में यह पपूच के नियाले सर्वों परी है उसको सबों को मानना चाहिं और मैं भी मानता है ABP News आपको रखे आगे